नमस्ते सभी को। आज के वीडियो में हम एक ऐसे इंसान के बारे में जानेंगे जो समाज के सुधार के अपनी पूरी जिंदगी समर्पित कर देते हैं। एक आदमी जो 60 परसेंट अपनी आमदनी को चैरिटी के लिए देते हैं, वो कोई और नहीं Ratan Tata है। रतन नेवल टाटा या Ratan Tata का जन्म 28 दिसंबर 1937 को मुंबई में हुआ था। उनके पिता का नाम नेवल टाटा था जो सूरत में पैदा हुए। Ratan Tata एक भारतीय उद्योगपति है। हाई स्कूल से पास होने के बाद टाटा ने कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया, जहां से उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में आर्किटेक्चर में बैचलर्स डिग्री प्राप्त किया। 2008 में टाटा ने कॉर्नेल को 50 डॉलर मिलियन का तोहफा दिया। वो टाटा एंड सन्स के पूर्व अध्यक्ष भी दी और 22 साल तक Tata Group के अध्यक्ष भी रहे। Ratan Tata की नेटवर्थ तीन हजार आठ सौ रुपये करोड़ है। Tata education and development trust उनकी प्रमुख देन है, जो Tata Group से जुड़ एक कृत्य संस्था है। उनकी कृत्य के प्रयास के तहत ट्रस्ट ने एक स्कॉलरशिप फंड स्थापित किया है, जो भारत से है और कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहते हैं, जो एक प्रसिद्ध विश्वविद्यालय है। द फंड, जिसका महत्व 28 डॉलर मिलियन है, लगभग 20 भारतीय विद्वानों को हर साल आर्थिक सहायता प्रदान करेगा। इस स्कॉलरशिप के आधार पर एक विद्यार्थी के अंडरग्रेजुएट प्रोग्राम की अवधि के दौरान ट्यूशन, रूम एंड बोर्ड और अन्य खर्चों का पूरा खर्च इस स्कॉलरशिप से छूट जाएगा। Ratan Tata को 2000 में पद्मा भूषण और 2008 में पद्मा विभूषण प्राप्त हुआ। ऐसे और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।